Hello children, good morning. Welcome to Aastha English School. आज हम करेंगे स्टैंडर्ड फर्स्ट में इंग्लिश की वर्कबुक मैरीगोल्ड के अंदर chapter five merry go round. Okay, standard first में इंग्लिश वन की वर्कबुक के अंदर chapter five merry go round और मैरी गो राउंड मतलब कि एक चकडोल जो होता है फेयर के अंदर मेले में होता है, उसको बोलते हैं मैरी गो राउंड यानी कि चकडोल। ओके, जो गोल गोल घूमता है ना मेले में वो। तो एमसीक्यू है, the child climb up on the, the child climb, बच्चा कहाँ पर जाता चढ़ता है? तो मैरी गो राउंड में। ओके, तो ये आएगा merry go round. Number two, the merry go round went. Merry go round कैसे जाता है? तो राउंड एंड राउंड, यानी कि वो गोल गोल है वो घूमता है। Number three, on what did the child climb, और what did the child climb, बच्चा कहाँ चढ़ता है? तो बिग ब्राउन हॉर्स के ऊपर, वो बिग ब्राउन हॉर्स के ऊपर बैठता है। Number four, the horse went, horse कैसे जाता है? तो अप एंड डाउन, वो ऊपर और नीचे जाता है। Circle the odd number, okay, circle the odd word. यहाँ पर है ओड वर्ड ये, ओके, राउंड, यहाँ पर है रेंट, यहाँ पर वेट, यहाँ पर लोन, और यहाँ पर ब्राउन। हम लोग पहले भी ये समझ चुके हैं कि ओड वर्ड किसको बोलते हैं, जिसका प्रोनाउंस सेम हो लेकिन उसका जो स्पेलिंग है वो अलग होता है। देखो यहाँ पर क्या था, O W N, O W N, O W N, लेकिन यहाँ पर क्या है, O U N D, O U N D. तो नेक्स्ट है एमसीक्यूज, यहाँ पर एमसीक्यू है, वहाँ पर भी आपको आंसर बोलना है। A children jump, the children jump up, the children jump up and blanks. Children jump कहाँ करता है? तो वो करता है children jump up and down, बच्चे अप एंड डाउन करते हैं क्योंकि वो बैठते चकडोल के अंदर मैरी गो राउंड के ऊपर, तो वहाँ पर चकडोल है वो ऊपर एंड नीचे जाता है, इसलिए children up jump up and down. Number two, Tina blanks home, Tina went home. Number three, जो sun is blanks, sun is round, ये सन गोल होता है ना इसीलिए। Look at the brown horse. Okay, तो नेक्स्ट पेज है, look at the picture and tick mark, tick mark the things.
आपको टिक मार्क करना है वो चीज़ के ऊपर जो आपको मेले में दिखाई देती है। Okay, look at the picture and tick mark the things and the people that you see at the fair. इनमें से जो जो चीज़ आपको दिखाई देती है मेले में उस पर आपको टिक मार्क करना है। ओके, तो आप जो सब लोग हैं बच्चे वो मेले में गए होंगे तो मेले में होता है बलून मैन, जोकर होता नहीं है, जोकर होता है सर्कस में। अब दूसरा लायन भी मेले में होता नहीं है, merry go round मेले में होता है। इसको बोलते हैं merry go round, जो हमारे चैप्टर का नेम है ना merry go round. देखो ये देखा आपने, एक घोड़े वाला हॉर्स वाला चक्र, उसको बोलते हैं merry go round, जो हमारे चैप्टर का नाम है। ये भी स्लाइड भी होता नहीं है मेले में, आइसक्रीम वाला मेले में होता है। ओके, तो नेक्स्ट पेज नंबर है 78। ओके, ये जाइंट व्हील भी मेले में होता है, लेकिन मैजिशियन भी मेले में होता है। ओके, बोट भी मेले में होती है, टॉयज भी मेले में होता है, एंड टॉय ट्रेन वो भी मेले में होती है। ओके, टॉय ट्रेन मेले में होती है। और स्नेक चार्मर, अ, वो होता नहीं है, एलिफेंट भी होता नहीं है और डांस भी होता नहीं है। Okay, next page number 79, look the pictures and circle the correct word. Correct word में हमें सर्कल करना है। The rabbit is blanks the hat, तो इन के ऑन, तो रेबिट है वो इन, इन मतलब कि अंदर और ऑन मतलब कि ऊपर, तो इन मतलब कि अंदर है तो हमें इन में सर्कल करना है। तो boy is blanks the bed, on के अंडर, ऑन मतलब कि ऊपर, अंडर मतलब कि नीचे, तो इसमें हम लोग अंडर में राउंड करेंगे। अब डॉग, डॉग बिहाइंड के ऑन, तो डॉग है on the chair and rabbit है वो बिहाइंड the tree, behind मतलब कि पीछे और इन फ्रंट ऑफ मतलब कि आगे के भाग में। तो बॉय is between यानी कि बीच में है, बॉय कहाँ है, दो चेयर के बीच में है, बीच में बोलते हैं between. Dog is in front of मतलब कि आगे, इन फ्रंट ऑफ मतलब कि आगे, जो डॉग है वो in front of the house, house के आगे है। Okay, the rabbit is running blanks the tree, तो जो रेबिट है वो ट्री के अराउंड मतलब कि आसपास है वो रनिंग करता है। बिहाइंड मतलब कि पीछे और अराउंड मतलब कि आसपास।
The girl is coming up या फिर डाउन, तो जो गर्ल्स है वो डाउन मतलब कि नीचे आती है। The boy are climbing up, up यानी कि ऊपर जाता है, डाउन मीन्स के नीचे। तो एमसीक्यूज है, Mohini was sitting with her grandmother. Sitting मतलब कि बैठना, मोहिनी बैठी है उसके ग्रैंड मदर के पास यानी कि दादी माँ के पास। Number two, what did grandmother draw first? तो दादी माँ ने पहले क्या ड्रॉ किया था? तो सर्कल किया था उसने। Grandmother draw three line to draw. तो ग्रैंड मदर ने थ्री लाइन में क्या ड्रॉ किया था? तो उसने बॉल ड्रॉ किया था। Number four, grandmother added a zigzag line to draw. तो दादी माँ ने जिगजैग लाइन की थी क्यों? तो उसने बलून ड्रॉ करने के लिए जिगजैग लाइन बनाई थी। Okay, number five, Mohini drew many colourful. Mohini ने कलरफुल क्या बनाए थे? बहुत सारे, तो सर्कल्स किए थे। Okay, number six, Mohini also draw. Mohini also draw sun, Mohini also draw wheel और Mohini draw her own face. इतना उसने ड्रॉ किया था। ओके, नेक्स्ट में यहाँ पर एम्प्टी जो स्पेस है, खाली जगह है, वहाँ पर draw two things that grandmother draw. आपको दो चीज़ यहाँ पर ड्रॉ करनी है जो ग्रैंड मदर ने यहाँ पर बनाई थी और आपको कलर भी वहाँ पर करना है। चलो उसके बाद draw any three things Mohini draw, लेकिन मोहिनी ने जो थ्री चीज़ बनाई थी वो आपको यहाँ पर ड्रॉ करनी है और इसमें आपको कलर भी करना है। और नेक्स्ट है trace the shape and circle their names. आपको जो यहाँ पर निशानी दी हुई है उसमें आपको अच्छे से लाइनिंग को ज्वाइन करना है और सर्कल करके आपको उसमें उसका नाम जो है उसका आप में सर्कल करना है। तो ये सर्कल है और ये स्क्वायर है और ये रेक्टेंगल है। ओके, ये क्या है? ये है रेक्टेंगल। चलो ओके, तो ऐसे आपको इसमें सर्कल करने रेक्टेंगल के अंदर। नेक्स्ट है ट्रायंगल, ओवल शेप एंड ये है सिर्फ लाइन, आपको लाइन में सर्कल करना है। ओके, डॉट्स को ज्वाइन करके आपको उसका सर्कल आपको करना है करेक्ट नेम के ऊपर। नेक्स्ट पेज नंबर है 83। यहाँ पर आपको एक पिक्चर दिया हुआ है और उसमें कलर करना है, लेकिन ये कलर जो यहाँ पर दिया हुआ है आपको वो कलर करना है ट्रायंगल में, जैसे कि ग्रीन कलर, स्क्वायर में येलो कलर, सर्कल में रेड एंड स्क्वायर में ब्लू कलर। ओके, और उसके बाद आपको काउंट करना है how many circle there in picture. इस पिक्चर में सर्कल कितने हैं, तो काउंटिंग करना, तो थ्री मिलेंगे आपको, थ्री सर्कल है। और स्क्वायर कितने हैं, तो वो भी थ्री है। ओके, रेक्टेंगल कितने हैं यहाँ पर, रेक्टेंगल तो है एट एंड ट्रायंगल है two. Okay, next page number eighty four, आपको करेक्ट पिक्चर में शेप में आपको सर्कल करना है। तो ये है रेक्टेंगल शेप, ये है ट्रायंगल शेप, ये है स्क्वायर शेप और बॉल है वो सर्कल में है, डाइस है वो भी एक स्क्वायर में है, गिफ्ट बॉक्स रेक्टेंगल में है एंड ये ट्रायंगल में है। ओके, नेशनल फ्लैग जो हमारा है वो रेक्टेंगल शेप में है, वन रुपीज़ कॉइन सर्कल, जो एंगर है वो ट्रायंगल एंड बॉल है वो सर्कल में एंड जो वॉच है वो स्क्वायर में है। ओके, नेक्स्ट काउंटिंग करना है आपको, आपको करेक्ट यहाँ पर नंबर लिखना है सिक्सटीन, ये ट्वेल्व और ये ट्वेंटी। नेक्स्ट पेंसिल जो है वो इलेवन है और ये है एटीन। आपको यहाँ पर कॉपी करके लिखना नहीं, ध्यान रखना, आपको तो काउंटिंग करके लिखना है और फिर जो मैंने आपको वीडियो भेजा है उसमें आपको चेक करना है। यहाँ पर कॉपी करके आपको लिखना नहीं है, आप लोग काउंटिंग करना और फिर आपको यहाँ पर चेक करना कि जो लिखा है आपने काउंटिंग किया है वो आपका सही है या फिर गलत है। इसलिए आप मैंने यहाँ पर लिखा है, लेकिन काउंटिंग तो आप लोगों को करना है और आपको यहाँ पर इसका आंसर लिखना है। ओके, नेक्स्ट आपको डॉट्स ज्वाइन करना है, ये ए, इससे ए टू जेड तक आपको यहाँ पर डॉट्स ज्वाइन करके लिखना है। और यहाँ पर भी आपको ए टू जेड लिखना है, यहाँ पर बी स्मॉल में है, यहाँ पर बी फिर सी, ऐसे आपको स्मॉल में लिखना है। ओके, नेक्स्ट है वोवेल्स में आपको यहाँ पर आपको ब्लैंक्स फिलअप करनी है। तो ये है H A T hat, D O G dog, C O W cow, F O X fox, P I G pig, C U P cup, L E A F leaf, B O A T boat, B A double L ball, C R O W crow, T R double E tree, K I T E kite and M double O N moon, G I R L girl, L I O N lion. Okay, ऐसे आपको लिखना है। तो यहाँ पर हमारा जो चैप्टर 5 था स्टैंडर्ड फर्स्ट में इंग्लिश वन के अंदर हम लोग यहाँ पर कंप्लीट करते हैं। और आप सब स्टूडेंट्स को आपकी वर्कबुक के अंदर चैप्टर जो 5 है वो कंप्लीट करना है। Okay students.